बिहार की Kudhni विधानसभा सीट पर उपचुनाव के लिए आगामी 5 दिसंबर को वोटिंग होनी है। उपचुनाव में जीत सुनिश्चित करने के लिए सभी दल मतदाताओं को गोलबंद करने में लगे हैं। Kudhni उपचुनाव में महागठबंधन, BJP और वीआईपी के बीच सीधा मुकाबला है। इसी बीच खबर है कि तेजस्वी यादव के मामा साधु यादव भी इन दिनों Kudhni में घूमते नजर आ रहे हैं। साधु यादव ने दावा किया है कि Kudhni में महागठबंधन को हार का मुंह देखना होगा। इस दौरान उन्होंने गोपालगंज में RJD की हार को लेकर तेजस्वी यादव पर जमकर हमला बोला है। साधु यादव ने कहा है कि असल में RJD ही BJP की बी टीम है जो BJP को जिताने का काम कर रही है। साधु यादव ने गोपालगंज में RJD की हार के लिए सीधे तौर पर तेजस्वी यादव को जिम्मेवार बताया। उन्होंने कहा कि तेजस्वी यादव दावा कर रहे हैं कि गोपालगंज में साधु यादव के कारण हार का मुंह देखना पड़ा, जो सरासर गलत बात है। उन्होंने कहा कि तेजस्वी यादव BJP को हराने के लिए गोपालगंज गए थे, लेकिन BJP का वोट काटने के बजाय वे अपने मामा का ही वोट काटने लगे। साधु यादव ने कहा कि Kudhni RJD की सीट थी, बावजूद इसके तेजस्वी ने वहां पीठ दिखा दिया। हार के डर से तेजस्वी यादव पीठ दिखाकर भाग गए हैं। उन्होंने कहा कि जब तेजस्वी यादव ने Kudhni में पहले ही अपनी हार मान ली और अपनी सीट जनता दल यूनाइटेड को दे दिया, तब यह कैसे सोच रहे हैं कि वहां महागठबंधन की जीत होगा। साधु यादव ने कहा है कि Kudhni में महागठबंधन की हार तय है। मुकेश सहनी को वोट काटने के लिए खड़ा किया गया है। उन्होंने कहा कि BJP की बी टीम AIMIM नहीं बल्कि RJD है जो BJP को जीत दिला रही है। साधु यादव का कहना है कि RJD को वे पैदा करने वाले हैं और उन्होंने ही उसे सींचा है और ये बातें वे लगातार कई बार कह चुके हैं। तो परिवार यानी लालू प्रसाद यादव, राबड़ी देवी और साधु यादव के बीच जो रिश्तों में खटास आई साल 2010 में, उसके बाद से लगातार RJD पर साधु यादव हमलावर रहे हैं। चाहे कोई चुनाव हो उसमें साधु यादव RJD और खासकर अब अपने भांजे तेजस्वी यादव का पैर खींचने में पीछे नहीं रहते हैं। गोपालगंज उपचुनाव आपको याद होगा, वहां पर अपनी पत्नी इंदिरा यादव को बसपा के टिकट पर उन्होंने खड़ा किया था और करीब 7000 वोट भी उन्हें मिला। तो सीधे तरीके से वे RJD को डैमेज करना चाहते हैं। 9 दिसंबर पिछले साल आपको याद होगा जब तेजस्वी यादव ने शादी किया था, जब उनका विवाह हुआ था, उस समय भी बड़ा बवाल मचा था। और अब तस्वीरें Kudhni से आ रही हैं जहां पर साधु यादव घूम रहे हैं और RJD का वोट किस तरीके से कम किया जा सके, काटा जा सके महागठबंधन का वोट, इसे लेकर लगातार वो जनसंपर्क भी कर रहे हैं।